C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है Kaksha-6 के लिए उर्दू की सहायक पाठ्यपुस्तक Urdu Guldasta का ध्वनि पाठ।
Lok Kahaniyan Kya Hain? सफ़ा नंबर एक। बच्चों, आज बात करते हैं लोक कहानियों की। Lok Kahaniyan इतनी पुरानी होती हैं कि कोई ये नहीं बता सकता कि उन्हें पहले किसने लिखा है और ये कहाँ से आई हैं। आइए जानते हैं इन्हीं लोक कहानियों के बारे में कि लोक कहानी क्या है। कहानी की पैदाइश लिखे हुए लफ्ज़ या तहरीर की इब्तिदा से पहले हो चुकी थी। हज़ारों कहानियाँ ऐसी हैं जो कभी लिखी ही नहीं गई हैं, बस एक नस्ल से दूसरी नस्ल के हाफ़िज़े में मुंतकिल होती रहीं। यानी जैसे दादी नानी कहानियाँ सुनाती हैं तो वो कहानियाँ आगे ऐसे ही चलती रहीं। मेरी दादी ने मुझे सुनाई, तुम्हारी दादी ने तुम्हें सुनाई। इसीलिए कहानी कही या सुनाई जाती है। और तहरीरी कहानी से पहले हक्काई या Oral Kahani की एक मजबूत रिवायत मिलती है। Lok Kahaniyan अवामी ज़िंदगी की उमंगों, ख्वाबों और किसी कौम या कबीले या इलाक़े की इज्तिमाई आदर्शों की तर्जुमान होती हैं। कोई भी Tehjib जितनी पुरानी होगी उसकी लोक कहानियों का ज़ख़ीरा भी उतना ही पुराना और Beskimti होता है। हमारे मुल्क में बहुत सी ज़बानें बोली जाती हैं। हर ज़बान में अवामी अदब या लोक कहानी और Lok Geet का अपना सरमाया मौजूद है। लोक कहानी या Lok Geet से किसी ज़बान के बोलने वालों के मिजाज, उन लोगों की माशरती ज़िंदगी, उनकी कदरों, उनके ख्वाबों, उनके मयार हुस्न या उनकी जमालियात का अंदाज़ा लगाया जा सकता है। Lok Kahaniyan किसी कौम या इलाक़े की अवामी ज़िंदगी में इसी तरह फ़ितरी अंदाज़ से रोनुमा होती हैं जैसे किसी दरख्त की टहनी पर कोंपलें फूटती हैं या ज़मीन से खुदरो पौधे उगते हैं। जो सादगी अवामी ज़िंदगी में होती है वही सादगी अवामी गीतों और अवामी कहानियों में होती है। दुनिया के तमाम मजहबी सहीफ़ों में, पुरानी किताबों में कहानियाँ भरी पड़ी हैं।
हर कहानी तालीमी, अखलाक़ी, Tehjib ई तसव्वुरात और माशरती इक़दार की अशाअत और तरसील का ज़रिया भी होती हैं। सफ़ा नंबर दो। हर लोक कहानी किसी न किसी बसीरत का इजहार करती है और उसकी मदद से हम पर ज़िंदगी की किसी न किसी सच्चाई का इंकशाफ होता है। जी हाँ, हर एक लोक कहानी हमें ज़िंदगी की सच्चाई से रूबरू कराती है। कहानियों का ये इंतखाब भी ऐसी ही बसीरतों का गुलदस्ता है।
अभी आप सुन रहे थे Kaksha-6 के लिए उर्दू की सहायक पाठ्यपुस्तक Urdu Guldasta का ध्वनि पाठ। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश, वाचन स्वर अफशान सिद्दीकी, तकनीकी समन्वय बटी लैंगलिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग सौम्या मलिक, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.